हमारे 36 गड में महिलाओं की इस्थिती पूरुसों से बहुत कम है खास तोर पर ग्रामीन इलाकों में 33 प्रतिसाथ अरक्षन के बाद महिलाएं इन दिनों बढ़ चड़कर हिस्सा ले रही है मगर पंचाय चुनाओं में जिद जाने के बाद पती के दबाओं में आकर के खुद निर्नाएं नहीं ले पाते हैं आज ऐसी महिला सरपन से मिलेंगे जो सुतंत्र रूप से सतक्त होकर पंचायत के काम चलाती है और अच्छे रूप से काम कर रही है थारा मेरीश महिला सीट है तो उकर बाद में मतलब पांच जण हम भरे रहे हैं तो मुर्च चुनाओं के दवरा होई इसके पांच जण वह इसे तो मुर्धान में खुद लब मुलाभास निरीज कि मैं सरपन्ज बंज हो कही के लेकिन भी अन्त में जैसे मुर्धा दो दिन चुनाओं के बाद में एक फांसी लग एक लड़का हर तो वहां हमारी हाँ सत्तर ब्यासी घर के जो तिन सो के अबादी जन संख्या में वह जो लास महार लटके रहा है वह लग उतारिव का क्रों हिम्मत नी हो इस तो मैं ओकर फांसी ला तुरंद निसानिम चड़के ओकर मतलब फांसी उतार के खुट टेक्टर में जोरके वहां पोस्टर मार्डम कराया है उकर से गाउवाले मलब प्रभावित हो इसके हम कोई सरपंजी बनान हमें हिल बनाबो कहे के इस गाउओं के मुखे समस्या क्या है सुखंतिन बाई एक गोंड आदिवासी महिला है और घर से काफी गरीब महिला है कम पढ़ी लिखी है दो बेटा है एक बेटा की साधी कर ली है कुछ स्वयम की खेती है इस वर्षब अपने खेत पर बोर लगवाई है और पहले बार धान के अलावा चना गेहों की फसर लगवाई अपना घर के काम में समय बहुत कम ध्यान देती है पंचायत एवं जहां स्वर्जनिक कार्य होती है वहाँ अपना योगदान हर संभव प्र प्रूज प्रधान समाज में महिलाओं के अंदर दबाव बनाएं के बाद मुझे ऐसा लगा कि मेरे अंदर एक सक्ती आई प्रूज प्रधान समाज में महिलाओं के अंदर दबाव बना रहा और आगे भी दबाव बना रहेगा लेकिन आज जो सर्पंच है उनसे मैं कहना चाहूंगी कि पती के दबाव पर ना है अगर मन में निश्वार्थ की भावना हो तो सफल सर्पंच सुखंतिन बाई जैसे बन सकते हैं मैं भान साहू 36 गर इंडिया अनहट के लिए